आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। पहले एक अपील। देश भर में 18 साल से अधिक आयु वर्ग के लिए सरकारी केंद्रों में निःशुल्क कोविड टीकाकरण अभियान जारी है। युवाओं से आग्रह है कि टीका जरूर लगवाएँ और अन्य लोगों को भी इसके लिए प्रोत्साहित करें। जब तक आवश्यक न हो घर से बाहर न निकलें और सुरक्षा के तीन सरल उपायों का पालन करें। मास्क लगाएँ, दो गज की सुरक्षित दूरी बनाए रखें, हाथ और चेहरा साफ रखें। कोविड संबंधी जानकारी और मार्गदर्शन के लिए राष्ट्रीय helpline number zero double one two three nine seven eight zero four six और वन जीरो सेवन फाइव पर संपर्क करें। सबसे पहले मुख्य समाचार। सेवा और समर्पण दिवस के रूप में मनाया गया प्रधानमंत्री NARENDRAMODI का जन्मदिन। प्रदेश भर में आयोजित किए गए रचनात्मक कार्यक्रम। आज प्रदेश में आयोजित किया गया विशेष टीकाकरण अभियान, लोगों में वैक्सीन लगवाने के लिए दिखा उत्साह। गृहमंत्री अमित शाह कल एक दिवसीय दौरे पर जबलपुर आएँगे। उज्ज्वला टू योजना के शुभारंभ के साथ ही कई कार्यक्रमों में होंगे शामिल। और राजधानी भोपाल सहित प्रदेश के कई जिलों में बारिश का दौर जारी। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI का इकहत्तरवां जन्मदिवस आज सेवा और समर्पण दिवस के रूप में मनाया गया। इस अवसर पर प्रदेश में व्यापक रचनात्मक कार्यक्रम किए गए और प्रधानमंत्री श्री मोदी के नेतृत्व में किए जा रहे कल्याणकारी कार्यों की जानकारी लोगों को दी गई। भाजपा की ओर से प्रदेश में आज पौधरोपण, रक्तदान जैसे कार्यक्रम आयोजित किए गए। वहीं सरकार की उपलब्धियों को लेकर जगह जगह प्रदर्शनियाँ भी लगाई गईं। राज्यपाल मंगूबाई पटेल और मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, प्रदेश भाजपा अध्यक्ष विष्णुदत्त शर्मा ने श्री मोदी को जन्मदिन की बधाई दी। मुख्यमंत्री श्री चौहान ने आज प्रदेश भाजपा कार्यालय में प्रधानमंत्री के सेवा कार्यों पर केंद्रित चित्र प्रदर्शनी का उद्घाटन किया। जबलपुर में भाजपा अध्यक्ष विष्णुदत्त शर्मा श्री मोदी के जन्मदिन पर आयोजित हनुमान चालीसा पाठ और पौधरोपण कार्यक्रम में शामिल हुए। होशंगाबाद में श्री मोदी के जन्मदिन पर भाजपा कार्यालय में एक वर्चुअल प्रदर्शनी का प्रभारी मंत्री बृजेन्द्र प्रताप सिंह और पूर्व विधानसभा अध्यक्ष डॉक्टर सीताशरण शर्मा ने उद्घाटन किया। सागर स्थित जिला चिकित्सालय और वृद्धाश्रम में सांसद राजबहादुर सिंह, विधायक शैलेन्द्र जैन ने फल वितरित किए। इस अवसर पर सफाई अभियान भी चलाया गया। सतना में सांसद गणेश सिंह ने जिला अस्पताल में भर्ती मरीजों को फल वितरित कर उनके स्वास्थ्य लाभ की कामना की। इसके अलावा ग्वालियर, उज्जैन, देवास, अशोकनगर, सीधी, रायसेन, शिवपुरी, गुना, रतलाम, आगरमालवा, खंडवा, रीवा सहित प्रदेश भर में इस अवसर पर कई कार्यक्रम आयोजित किए गए। प्रदेश में आज विशेष टीकाकरण महाअभियान चलाया जा रहा है। इस दौरान वैक्सीनेशन केंद्रों में लोगों ने टीके लगवाए। टीकाकरण के लिए दस हजार से अधिक टीकाकरण केंद्र बनाए गए हैं। होशंगाबाद जिले में 204 केंद्रों में करीब पचास हजार, जबलपुर में इकहत्तर लाख टीके, ग्वालियर में आज एक लाख ग्यारह हजार टीके लगाने का लक्ष्य रखा गया। राज्य के सागर, सतना, रीवा, इंदौर, उज्जैन, गुना, शिवपुरी, आगरमालवा, होशंगाबाद, बालाघाट, रतलाम, मंदसौर सहित अलग अलग जिलों से हमारे संवाददाताओं ने बताया है कि टीकाकरण के प्रति आज भी लोगों में भारी उत्साह देखा गया और बड़ी संख्या में लोग टीका लगवाने के लिए वैक्सीनेशन केंद्रों पर पहुंचे। स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर प्रभुराम चौधरी ने कोविड टीकाकरण के प्रति जन जागरूकता के लिए प्रचार वाहन को आज भोपाल स्थित अपने निवास से ही हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। यूनिसेफ की राज्य इकाई द्वारा तैयार इस वाहन को जागरूकता का संदेश देने वाले संदेशों से सुसज्जित किया गया है। साथ ही लोगों को टीकाकरण के बारे में आसान भाषा में जानकारी देने के लिए पैम्पलेट भी तैयार किए गए हैं। स्वास्थ्य मंत्री ने बताया कि ये वाहन ग्वालियर, इंदौर, जबलपुर और भोपाल जिलों में टीकाकरण के लिए जन जागरूकता बढ़ाने के लिए प्रचार करेगा। प्रदेश के सभी महाविद्यालयों और विश्वविद्यालयों में नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति लागू कर दी गई है। इस नीति के तहत अब महाविद्यालयों में पढ़ाई के लिए उम्र का बंधन समाप्त कर दिया गया है। अब कोई भी विद्यार्थी डिग्री और डिप्लोमा साथ साथ कर सकता है। उच्च शिक्षा मंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने कल आगर मालवा जिले के सुसनेर में महाविद्यालय के अतिरिक्त कक्ष और सोयत कला विद्यालय के नए भवन का शिलान्यास करते हुए कहा कि नई शिक्षा नीति से विद्यार्थियों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा और उनके कौशल विकास को बढ़ावा मिलेगा। समाचारों में वक्त है ब्रेक का।
कोविड 19 से बचाव और सुरक्षित रहने के तीन उपाय। मास्क लगाएं, दो गज दूरी है जरूरी, सुरक्षित दूरी रखें, हाथ और मुंह साफ रखें।
ब्रेक के बाद समाचारों में आपका एक बार फिर स्वागत है। स्वतंत्रता के पचहत्तरवें वर्ष के उपलक्ष्य में मनाए जा रहे आजादी के अमृत महोत्सव पर आज प्रदेश भर में पौधरोपण कार्यक्रम आयोजित किए गए। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भोपाल स्थित स्मार्ट सिटी उद्यान में पौधरोपण किया। स्कूल शिक्षा राज्य मंत्री इंदर सिंह परमार ने बताया कि आज प्रदेश के प्रत्येक स्कूल में पौधरोपण किया गया और पौधों की सुरक्षा के लिए भी जिम्मेदारियां दी गईं। इसके साथ ही लगाए गए पौधे का फोटो वायुदूत अंकुर ऐप में अपलोड किया गया है। अमृत महोत्सव के तहत जबलपुर में आयोजित मैराथन दौड़ में प्रदेश भाजपा अध्यक्ष वीडी शर्मा और सांसद राकेश सिंह सहित अन्य जनप्रतिनिधियों और बड़ी संख्या में आम लोगों ने भाग लिया। भोपाल के समीप वन क्षेत्र लहारपुर में वन विभाग के प्रमुख सचिव अशोक वर्णवाल के नेतृत्व में विभिन्न प्रजातियों के सौ पौधे रोपे गए। नीमच में वन विभाग द्वारा आयोजित कार्यक्रम में कन्या छात्रावास परिसर में विधायक दिलीप सिंह परिहार की मौजूदगी में पौधरोपण किया गया। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह शनिवार को राज्य के एक दिवसीय दौरे पर जबलपुर आ रहे हैं। वे इस अवसर पर उज्ज्वला दो योजना का शुभारंभ करेंगे। श्री शाह राज्य के आदिवासी समुदाय के लोगों को भी संबोधित करेंगे और अन्य कार्यक्रमों में भी शामिल होंगे। गौरतलब है कि प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने इस साल दस अगस्त को उज्ज्वला रसोई गैस योजना के दूसरे चरण की शुरुआत की थी। पेश है हमारे संवाददाता संजीव शर्मा के साथ सुरभि तिवारी की एक रिपोर्ट।
उज्ज्वला 2.0 का लक्ष्य योजना के दूसरे चरण में देश में एक करोड़ से अधिक लाभार्थियों को चूल्हे के धुएं से छुटकारा दिलाना है।
उज्ज्वला 2.0 के तहत प्रवासी श्रमिक भी अपने निवास के पते के प्रमाण जैसे दस्तावेजों के बिना भी स्व घोषणा के आधार पर निःशुल्क रसोई गैस कनेक्शन ले सकते हैं। उज्ज्वला 2.0 का उद्देश्य उन कम आय वाले परिवारों को भी बिना किसी जमा राशि के एलपीजी कनेक्शन प्रदान करना है, जिन्हें इस योजना के पहले चरण में लाभ नहीं मिल पाया। उज्ज्वला 2.0 में लाभार्थियों को गैस चूल्हा भी मुफ्त दिया जा रहा है। इस योजना के तहत आठ सौ रुपये से अधिक मूल्य का पहला गैस सिलेंडर भी निःशुल्क दिया जा रहा है। उज्ज्वला योजना के पहले चरण में आठ करोड़ सोलह लाख से अधिक गैस कनेक्शन दिए गए हैं, जबकि उज्ज्वला 2.0 के तहत अब तक करीब सोलह लाख छियासठ हजार गैस कनेक्शन जारी किए जा चुके हैं। मध्य प्रदेश में भी उज्ज्वला योजना के तहत लगभग इकहत्तर लाख गैस कनेक्शन दिए गए हैं। संजीव शर्मा, आकाशवाणी समाचार, जबलपुर।
केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह कल सुबह साढ़े ग्यारह बजे नईदिल्ली से जबलपुर पहुंच रहे हैं। श्री शाह डुमना विमानतल से सीधे जनजातीय नायक अमर शहीद राजा शंकर शाह और कुंवर रघुनाथ शाह की प्रतिमा पर पुष्पांजलि अर्पित करेंगे। श्री शाह दोपहर बारह बजे आजादी के अमृत महोत्सव के तहत राजा शंकर शाह और कुंवर रघुनाथ शाह के बलिदान दिवस पर जनजातीय नायकों के पुण्य स्मरण के लिए आयोजित सभा को संबोधित करेंगे। श्री शाह दोपहर दो बजकर पैंतालीस मिनट पर निःशुल्क रसोई गैस कनेक्शन प्रदान करने की उज्ज्वला दो योजना का शुभारंभ करेंगे और शाम साढ़े चार बजे शहीद स्मारक प्रांगण गोल बाजार में आयोजित कार्यक्रम में शामिल होंगे। राजधानी भोपाल सहित प्रदेश के कई हिस्सों में रुक रुक कर बारिश हो रही है। मौसम विभाग ने दतिया, भिंड और मुरैना सहित कुछ अन्य जिलों में भारी बारिश की चेतावनी दी है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। सतना में सांसद गणेश सिंह ने जिला अस्पताल परिसर में दो ऑक्सीजन प्लांट और जन भागीदारी से निर्मित साइकिल स्टैंड का लोकार्पण किया। गुना जिले में विधिक सेवा प्राधिकरण द्वारा विशेष जागरूकता अभियान चलाया जा रहा है। इसके तहत चाचौड़ा, राघोगढ़ और आरोन में जागरूकता शिविरों का आयोजन किया जा रहा है। रतलाम में भाजपा द्वारा स्वास्थ्य स्वयंसेवकों की कार्यशाला आयोजित की गई। इस कार्यशाला में कार्यकर्ताओं को कोरोना की संभावित तीसरी लहर के प्रति लोगों को जागरूक करने का आह्वान किया गया। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। अंत में एक अपील, मास्क और दो गज की दूरी, हाथ धोना भी है जरूरी। नमस्कार।